Hello guys, welcome back to Mister Gamer. तो थोड़े दिन से मेरी वीडियो नहीं आई है क्योंकि मैं AutoCAD में ये 2D drawing में ढूंढ रहा था, इसलिए बहुत देर हो गई। तो आज हम अपना फोर्थ ट्यूटोरियल स्टार्ट करने वाला है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एंटर करनी होगी limits, L I M limits enter, फिर zero comma zero enter, five hundred comma five hundred. देखिए मैं हर बार यही लिमिट लेता हूँ क्योंकि यही लिमिट में मैं मेरा पूरा काम हो जाता है। इसलिए अगर आपको यह लिमिट कम लगती है तो आप ज़ीरो कोमा ज़ीरो, फिर चाहे तो two hundred comma two hundred या one thousand comma one thousand भी ले सकते हैं। मुझे स्पेसिफाई यहाँ पर five hundred comma five hundred में मेरा हो जाता है, इसलिए मैं five hundred comma five hundred ही लेता हूँ। और उसके बाद जूम के लिए Z enter, फिर A enter, zoom all, okay. फिर F8 कर देना है, बेसिकली ऑर्थो मोड का शॉर्टकट किया है वो। ऑर्थो ऑन करने के बाद आज हम ये वाला पार्ट ड्रॉ करने वाले हैं, हाँ ये वाला, ओके। तो उसके लिए सबसे पहले हमें लाइन से चालू करना होगा। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट इसको पॉली लाइन से भी ड्रॉ कर सकते हैं, जो कि बीच में उसका जॉइंट नहीं होता। अगर फिर हम लाइन से ड्रॉ करें और फिर हम उसको जॉइंट कर दें तो ऑलरेडी पॉली लाइन में कन्वर्ट हो जाती है। तो आज हम इसको लाइन से ही स्टार्ट करते हैं, तो इसके ऊपर ही हम ड्रॉ करते हैं। चलो फिर सबसे पहले लाइन कमांड, फिर ये 48 लाइन, 48 की लाइन है, तो इसके लिए यहाँ से सिलेक्ट, फिर बेसिकली आपको 48 एंटर कर देना है, वो 48 की लाइन आपको दे देगा। ये देखिए ये 48 की लाइन है, बहुत छोटी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। D I enter, D I enter से आप डायमेंशन चेक कर सकते हो। फिर ये <clears throat> 48 की लाइन के बाद ये लाइन और ये लाइन, अभी ये लाइन कितने की है आपको इधर देखना होगा, क्योंकि ये लाइन, ये जो लाइन है वो इस सर्कल के बेसिक पर है और ये सर्कल अंदर का है डायमीटर 15, तो हमें ये दोनों लाइन 15 की बनानी होगी। फिर एल एंटर और यहाँ से 50 की एक लाइन। और अगर आप चाहें कि ये लाइन को आप डायरेक्ट कॉपी करना चाहते हो तो डायरेक्ट कॉपी कर सकते हैं, या फिर इसको मिरर कर सकते हैं। मिरर की शॉर्टकट की है एम आई एंटर। मिरर के लिए स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट, फिर आपको मिड पॉइंट सिलेक्ट करना है और कोई भी एक साइड उसको हॉरिजॉन्टल लेना है, वर्टिकल नहीं, ओके। और आपको पूछेगा इरेज सोर्स ऑब्जेक्ट, उसमें आपको एन एंटर करना है, क्योंकि ये वरना वो आपका जो आपने कॉपी किया है ऑब्जेक्ट वो आपका डिलीट कर देगा, इसके लिए इसको नो कर दे।
इसके बाद ये थिकनेस फाइव एम एम की है, ऊपर और नीचे दोनों साइड। फिर हम इधर से लाइन लेंगे और यहाँ से फाइव एम एम एंटर करेंगे। अभी आप इसको कॉपी करना है तो आप इसको भी कॉपी कर सकते हैं, एम आई एंटर, फिर मिड पॉइंट और इस तरीके से फिर एंटर। आप चाहे तो आपने अभी लाइन ड्रॉ मिरर मिरर किया था तो आप बैक स्पेस करके भी मिरर वापस कर सकते हैं। बैक स्पेस और एंटर अंडू का शॉर्टकट है। कंट्रोल जेड भी है वो अंडू मिटाने के लिए, और अगर एंटर और बैक स्पेस करेंगे तो आपने पिछला जो यूज़ किया है वो आपको फिर से यूज़ करने का मौका मिलेगा। फिर हम ड्रॉ करेंगे, ये सेंटर लाइन ड्रॉ कर देते हैं पहले। ये 50 एम एम का ये जो लाइन है उसका सेंटर लाइन हमें ड्रॉ करना है। तो आप बेसिकली सेंटर लाइन और डैश लाइन दोनों का अलग अलग लेयर बना ले। इसके लिए हमने देखा था लेयर प्रॉपर्टीज़, लेयर प्रॉपर्टीज़ में बेसिक जाए, फिर एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा, फिर उसमें यहाँ क्रिएट अ न्यू लेयर, फिर आप उसको नाम दे दे कि centre line, centre line, okay. फिर यहाँ इसका कलर आपको चेंज करना है कि मुझे रेड कलर चाहिए सेंटर लाइन का, तो बेसिकली चेंज करना है और लाइन टाइप चेंज करनी है। लाइन टाइप में जाके आपको लोड और लोड में नीचे आपको मिल जाएगी सेंटर। देखिए सेंटर पॉइंट फाइव एक्स और टू एक्स मत कीजिए क्योंकि ये लाइन ये टू डी ड्राइंग में यूज़ नहीं होती है, बेसिकली सेंटर लाइन ही इसमें यूज़ होती है। फिर ओके, और फिर ऊपर से आपको फिर से सेंटर सेलेक्ट करना है और ओके करना है। फिर यहाँ से आप इसको क्लोज कर सकते हैं और फिर आप चाहे तो पहले लाइन ड्रॉ कीजिए यहाँ से यहाँ, ये सेंटर लाइन हो गई। फिर ये लाइन को सिलेक्ट करके आप लेयर टूल बार में सेंटर लाइन कर सकते हैं, और अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो डायरेक्ट पहले यहाँ से सेंटर लाइन कीजिए, फिर एल एंटर और फिर लाइन ड्रॉ कीजिए तो सेंटर लाइन होगी। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि ये टाइप से अच्छा आप पहले ज़ीरो लेयर में ही रहे और लाइन ड्रॉ कर ले, क्योंकि आप अगर सेंटर लाइन फिर ये भूल जाएंगे कि सेंटर लाइन में से ज़ीरो लेयर करना, तो आपका सारा ड्राइंग सेंटर लाइन के सेंटर लाइन में ही होगा। ये देखिए सेंटर लाइन है लेकिन हमें इधर इसमें कुछ दिख नहीं रहा। इसके लिए आपको इसकी प्रॉपर्टीज़ चेंज करनी होगी। एक मिनट मैं फिर से डिलीट करता हूँ, फिर पहले लेयर प्रॉपर्टीज़ चेक कर लेते हैं। इसमें सेंटर है, ओके, फिर कैंसल और एल एंटर, फिर यहाँ मिड पॉइंट से लाइन ड्रॉ, फिर सेंटर लाइन सिलेक्ट और इसकी प्रॉपर्टीज़ पी आर एंटर, यहाँ वन से ज़ीरो पॉइंट फाइव। ओके, अभी आपको दिख रही होगी ये बीच में गैप आ चुका है। इस तरह से आप सेंटर लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। इसके बाद हम ड्रॉ करेंगे ये अंदर का जो आप देख सकते हैं, ये पूरा जो है वो अभी हम ड्रॉ करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको बेसिकली ये नीचे का ऑब्जेक्ट चेक करना होगा। देखिए, कोई भी 2D drawing बनाने से पहले उसका plan, elevation, side view, right view, front view, top view, वो सब देखना पड़ेगा, क्योंकि इसके, इसके ऊपर से ही आपको डायमेंशन मिलने वाला है। और अगर आप ये ड्राइंग नहीं देखेंगे तो आपको डायमेंशन देना और डायमेंशन लेना और इसमें से ड्राइंग करना आपको अपने आपको तकलीफ़ पड़ेगी। इसलिए पहले बेसिकली आप मैं को आपको रिकमेंड करता हूँ कि ये सब देख ले, ये एलिवेशन है, ये प्लान है और ये आर एच एस यानी राइट हैंड साइड व्यू है। ओके, तो अभी हम ये ड्रॉ करने वाले हैं। तो ये, ये, ये सेंटर लाइन से इसकी साइज़, इसके सेंटर से इसकी सेंटर लाइन की साइज़ 72 एम एम है, आप देख सकते हैं इधर 72। इसके बाद आपको अभी सेंटर लाइन ड्रॉ करनी होगी, लेकिन इससे, इसके पहले आपको ये सेंटर लाइन ड्रॉ करनी होगी। इसके ये सेंटर लाइन ड्रॉ करने के लिए आपको बेसिकली लाइन एंटर करनी है और फिर यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर देनी है यहाँ तक। पहले ये हम सिर्फ अभी हम सिर्फ अभी ये मार्क करने के लिए लाइन ले रहे हैं, इसको हम बाद में डिलीट कर देंगे। और यहाँ से 72 एम एम एंटर, और ये भी ये हमें ये लाइन मिल गई है, इसलिए हम ये लाइन को डिलीट कर देते हैं। फिर इस लाइन को कन्वर्ट कर देते हैं सेंटर लाइन में। ओके, देखिए अभी हम इसको ऑलरेडी सेंटर लाइन में देख सकते हैं। अगर आप चाहें तो फिर इसकी प्रॉपर्टी चेंज कर कर पी आर ज़ीरो एंटर और ये 1 से 0.3 कर सकते हैं, जिससे आपको ज़्यादा गैप देखने को मिलेगा। इसमें भी आप चाहें तो प्रॉपर्टीज़ में जाके ये इसमें 0.5 ही है और 0.3 कर दें। ओके, देखिए अभी आपको परफेक्ट सेंटर लाइन दिख रही है। इसके बाद हमें ये 72 एम एम मिल गया है, लेकिन अभी हमें ये जो है ये लाइन वो सेंटर लाइन से पहले 1.5 एम एम और उसके बाद 10 एम एम इस तरीके से लाइन ड्रॉ करनी है। तो इसके लिए हम इसको ऑफसेट कर देते हैं, सिलेक्ट फिर ऑफसेट और स्पेसिफाई ऑफसेट डिस्टेंस हमें 1.5 एम एम इसको ऑफसेट करना है। तो ये देखिए वो ये ऑफसेट हो चुका है और इसको सिलेक्ट करके फिर 1.5 सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद हमें 10 एम एम की लाइन ड्रॉ करनी है। तो इसके ऊपर कर्सर रखे एंड पॉइंट, फिर इसको बेसिकली इस तरफ डायरेक्ट करें और टेन एम एम एंटर कर दे, ताकि आपकी लाइन ड्रॉ नहीं होगी और वो आपको डायमेंशन लेके आपको डायरेक्ट दे देगा। अभी इसको मैं डायरेक्ट चाहूँ तो इसको मैं डायरेक्ट मिरर कर सकता हूँ। देखिए यहाँ से मैंने इसको डायरेक्ट मिरर किया, एंटर, और यही दस एम एम के डिस्टेंस डिस्टेंस पे आ गई। D I enter this point to this point, देखिए दस टेन एम एम है। फिर आप चाहें तो ये लाइन डिलीट कर सकते हैं, क्योंकि ये लाइन हमने सिर्फ ये दो लाइन क्रिएट करने के लिए ली थी। और अगर आप चाहें कि ये लाइन आपको ड्रॉ करनी है तो क्योंकि ये ड्रॉ करनी पड़ेगी, क्योंकि ये लाइन इन दोनों में दिखाई गई है। ये दोनों लाइन थ्री एम एम की है, आप नीचे देख सकते हैं थ्री एम एम डिस्टेंस और फिर दोनों लाइन दस दस एम एम की है। चलो इसके लिए तो अभी हमें फिर से इसको ऑफसेट करते हैं। Offset one point five M M, enter and enter. फिर ये ये सिलेक्ट करना है और ये सिलेक्ट करना है। इसके बाद ये इसको ज़ीरो लेयर में कन्वर्ट कर देना है ताकि ये कॉमन लाइन हो जाएगी। इसके बाद ये जो लाइन है दो, ये दो लाइन आपने देखा होगा ये पूरी है, लेकिन ये जो लाइन अभी हमने ड्रॉ की है वो सिर्फ ये फाइव एम एम के लाइन को टच करके इस तरफ से निकल जाती है। तो इसलिए हमको ये लाइन भी इरेज करनी होगी। तो फिर इसके लिए हम बेसिक लाइन ये ड्रॉ करेंगे यहाँ से यहाँ तक और इसको मिरर कर देंगे एम आई एंटर, ओके। फिर हमें ये जो पार्ट है ये पार्ट डिलीट करना है। इसके लिए हम यूज़ करेंगे T R trim enter. Trim का ऑप्शन आपको यहाँ पर भी मिलेगा, आप देख सकते हैं ट्रिम। ट्रिम के लिए आपको पहले पूछेगा सिलेक्ट ऑब्जेक्ट और सिलेक्ट ऑल, तो आपको सिलेक्ट ऑल के लिए बैकस्पेस और एंटर करना है। फिर आप कोई भी चाहे तो इसमें से कोई भी ये जो ड्राइंग पार्ट है उसमें से कोई भी आप क्लियर कर सकते हैं, इरेज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ आपको ऊपर एक क्रॉस दिखेगा और इसके ऊपर आपने क्लिक किया तो वो लाइन चली जाएगी। देखिए अभी मुझे ये लाइन की ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ये डिलीट नहीं होगी क्योंकि ये लाइन एक से ही जुड़ी हुई है, लेकिन इसलिए ये लाइन ये लाइन आपको ये डिलीट इसी तरह करनी होगी। ओके, फिर ये लाइन आप जॉइंट कर दे कर दीजिए, ये यहाँ से जॉइंट हो गई। फिर टी आर डबल एंटर, ये और ये, ओके, ये ये हमारा इतना बन चुका है। अभी हमें ये सेंटर लाइन से दस एम एम और टेन एम एम के बाद हमें ये पूरा सेवेंटी टू एम एम कवर करना है। तो इसके लिए हम अभी करते हैं, यहाँ से सेवेंटी टू एम एम की लाइन ड्रॉ मैंने ऑलरेडी कर चुका कर दी है। तो अभी अभी हम बेसिकली रेडियस 25 और डायमीटर 18, तो हम पहले डायमीटर का <clears throat> सर्कल बना लेते हैं। तो यहाँ से सर्कल में जाए और सेंटर डायमीटर और यहाँ से 18 एंटर, और उसके बाद रेडियस में जाए और रेडियस 25 एंटर। ओके, अभी हमें ये हाफ सर्कल ही चाहिए, तो इसके लिए आपको इसके नोड से एक लाइन ड्रॉ करनी है और यहाँ तक। फिर आपको फिर से टी आर डबल एंटर कर देना है और ये और ये डिलीट कर देना है। और अगर आप चाहें तो भी ये लाइन भी डिलीट कर सकते हैं। और हमें सिंपली ये लाइंस को ये लाइन के साथ जॉइंट कर देनी है। ओके, या यहाँ से और यहाँ तक। ओके, हमारा ये ड्राइंग कंप्लीट होने ही वाला है थोड़ी देर में अभी। फिर आपको अंदर ये 10 एम एम के जो बॉक्स है उसके बाजू में एक आपको ये लाइन दिख रही होगी। तो ये लाइन है 30 एम एम के जो सर्कल है उसका डाया उसका डायमीटर है, उसका डायमेंशन ऊपर की ओर आ रहा है, इसीलिए हमें यहाँ यहाँ पर एक डायमीटर 30 यानी रेडियस 15 की एक लाइन ड्रॉ करनी होगी। तो अभी हम यहाँ से इसको यहाँ तक और यहाँ तक ले लेते हैं। ओके, फिर ये इतना डिलीट कर देते हैं। और अभी हमें फिर से एक नया लेयर बनाना होगा और जो उसका नाम है वो है dash line, D E S H L I N E, dash line. अभी इसका कलर हम ब्लू रख देते हैं। ओके, फिर यहाँ से सेंटर लाइन सिलेक्ट होगी। इसके लिए आपको पहले लोड में जाना है और इसके नीचे ही सेंटर के नीचे ही आपको डैश डॉट मिल जाएगा। डैश डॉट, डैश डॉट नहीं, dash D A S H E D dash आपको सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है और यहाँ से आपको डैश सिलेक्ट कर लेना है। ओके, फिर यहाँ से कैंसिल कर देना है। फिर अभी हमें ये लाइन डैश में कन्वर्ट करनी है, देखिए। ओके, फिर इसको आप चाहें तो डायरेक्ट मिरर कर सकते हैं, एम आई एंटर, यहाँ से यहाँ एंटर। अभी हम चाहे तो ये सर्कल डिलीट कर सकते हैं क्योंकि हमें डायमेंशन यहाँ का मिल चुका है। इसके बाद हमें ये, ये रेक्टेंगल में ये थ्री लाइंस हमको दिख रही है, यहाँ थ्री लाइन है, यहाँ थ्री लाइन है, तो वो बेसिक यहाँ की थ्री लाइंस है क्योंकि ये जो ट्वेंटी एम एम का गैप है बीच में टेन एम एम का, उसमें एक सर्कल ड्रॉ किया गया है। आप डायमीटर टेन का सर्कल देख सकते हैं, ये उसी की लाइन्स है। तो अभी हम इसको ड्रॉ नहीं कर रहे क्योंकि अभी हमने ये ड्रॉ नहीं किया है, इसीलिए हम इसको भी अभी ड्रॉ नहीं कर रहे हैं। तो अभी हमें सिर्फ बेसिकली हमें ये पूरा क्लियर करना है।
तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये यहाँ तक हो चुका है। ओके, और तो हमारा ये ऑब्जेक्ट में आपको दिख रहा होगा कि ये जो लाइन है वो क्रॉस जा रही है। इसके लिए अभी हम इसको डिलीट कर देते हैं क्योंकि इसमें डायमेंशन गलत दिया गया है। हमें बेसिक ये लाइन यहाँ तक लानी है। देखिए यहाँ से यहाँ तक और ये यहाँ से यहाँ तक, और फिर एक आर्क ड्रॉ करना है। आर्क है सेंटर, स्टार्ट और एंड, स्टार्ट, सेंटर और एंड। स्पेसिफाई स्टार्ट पॉइंट यहाँ से सेंटर तक और सेंटर से यहाँ तक। अभी ये आपने देखा होगा कि ये हमारा दूसरी साइड आर्क आया है, तो आप इसको मिरर कर दे, एम आई एंटर, यहाँ से यहाँ तक और एंटर, और फिर ये डिलीट कर दे। ओके, अभी हम ये हमने ये ड्रॉ कर लिया है। एक आपने देखा होगा कि सेंटर लाइन एक इधर इधर भी है, तो यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ करें और फिर इसको convert into centre line. Okay, फिर आपको इसकी प्रॉपर्टी चेंज करनी होगी, पी आर एंटर और यहाँ से कर दे zero point three, close. Okay guys, आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा कि हम इसके डायमेंशन कैसे देते हैं और किस तरीके से डायमेंशन स्टाइल होती है, डायमेंशन में कौन-कौन से चेंजेस हम कर सकते हैं और जो जो चेंजेस हम करते हैं उसको सेव कैसे करते हैं, वो सब आपको दिखाऊंगा मैं अगली वीडियो में। आज की इस वाले वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.